असलाम लेकुम फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको पालक के फवायत बताऊंगा दोस्तों पालक एक ऐसी सबसी है जो दुनिया के हर फिटे में असामी तेसे दामू में दस्याब है ये कुद्रत की तराफ से एक टोफ़ा है जिसमें बेशमार हिवायत जाप मुझूद है इसमें विटामन क, विटामन A, मेगनीशम, पॉलेट, मेगनीज, एरन, कैल्शम, कुटाशम, विटामन C, विटामन B, दू और विटामन B मुझूद है इलावा जी, ये सब्जी प्रोटीन, विटामन E, जर्ट, रेशा और तामबा का एक जरीया भी है पालक हर मुसम में दस्याब है, इसे सलाज में कच्चा और पका कर भी खाया जाता है इलावा जी, पालक के बारे में आम लोगों के जैनों में कुछ घलत अकायद में जनम ले लिया है मसलम पिशाब का मसला है तो पालक नहीं खा सकते मेदे में कोई प्राबलम है तो पालक खाना मना है गुर्दू की कोई बिमारी है तो पालक चक नहीं सकते नक्रस गाउप, फैराइड और गाल ब्लीडर की बिमारी में ये सब्जी खाना मना है इन खराफात की वज़े से बाद लोग पालक जैसी बेहद मुपीद सब्जी खाने से परहेज करते हैं अब आप पालक के फएदे सुनकर खुदी फैसला कर लें के ये सब्जी खाएं या ना खाएं एक प्याली पालक में रोज़ाना दरकार 20% गिज़ाई रेशा मुझूद होता है जो निजाम हाजमा का दोस्त है कब्स से निजाद दिलाता है खुद में शुगर की सब्दा को एतदाल में रखता है और ज्यादा खाने से रोपता है तो इसमें विटामन सी, विटामन ए, बीटा करोटीन, मेगनीज, जैसे जिन्क, सेलीनियम जैसे माने तकसीदी अज़ा पह जाते हैं जो खुद की नालियों को मतवर्म होने से बचाने के अलावा हडियों की बिमारी और आस्ट्यो प्रोसेज और हाई बलड प्रेशर से बचाने में एहम रूल अदा करते हैं इसी तरह से ये बिनाई में भी फैदा बख्ष है माने तकसीदी अज़ा लेटन और ज्याज़ खीन पालक के पतों में वाफर मिकदार में मजूद हैं यह मोतिया से बचाने के अलावा आँखों की बिनाई पर मस्बत असरात मरतब करते हैं पालक जिल्द के लिए भी मुपीद है विटामन A की वाफर मिकदार जो पालक में मजूद है जिसन की जिल्द पर मस्बत असरात मरतब करती है यह जिल्द को जुरियों से बचाती है और जिल्द को नर्म और साजा रखती है इस तरह से पालक हड़ियों को भी मजबूत रखती है एक कप पालक विटामन A की रोज़ाना तैयन के जामिकदार का हजार पीसा भीसा से ज्यादा इसा पराहम करता है जो हड़ियों के हज़न और मजबूती के लिए जरूरी है दिमाग और असाबी निजाम बिटामन A का पालक में वाफर उगदार में मज़ूद होना दिमाग और असाबी निजाम के लिए एक इंतहाई जूरी जूर्ज़ सिटिंगो लेपिडस बनाने में मदद करता है जो नस्तू के एर्द गिर्द घिलास बनाने में इंतहाई एहमियत का हमिल है फ्रेंड्स पालक गरम और सर्द मज़ाज दोनों अफराद के लिए यक्सा मुफीद है फोरी अज़म होने में मुफीद है मेदे की जोज़िश और फशाब की जलन दोनों में नाफिए है नजला, तीना और फेटों के दर्द और दिफार में इसर खाना बहुत मुफीद है गर्मी इस विज़ज़ से होने वाले यर्कान और खांसी को रफ़ा करती है पालक के पानी से घरगरा करना हलब से दर्द को अराम देता है पून को साफ करती है दोस्तों तो आप लोग उने पालक के प्वैस में अगर ये मालूमात आप लोग उनको अच्छी लगी हो तो फ्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करने ताक इसी प्रासी वीजियोग और मालूमात आप लोगों तक पहुंचती रहे